दक्षिण भारत से राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली को करोड़ों करोड़ लीटर दूध की आपूर्ति की जा रही है। ये खास तरीके की ट्रेन दूध दुरंतो हैं। हम आपको बता दें कि दूध दुरंतो ने रेणिगुंटा से राष्ट्रीय राजधानी को 10 करोड़ लीटर दूध की अब तक आपूर्ति की है। अब तक इन विशेष ट्रेनों ने 443 फेरों के माध्यम से 2502 टैंकरों से दूध की आपूर्ति की है। दूध दुरंतो विशेष ट्रेनें हैं। इनके माध्यम से आंध्र प्रदेश के रेणिगुंटा से राष्ट्रीय राजधानी के लिए दूध की आपूर्ति 10 करोड़ लीटर के आंकड़े को पार कर गई है। 26 मार्च 2020 को इस तरीके की ट्रेनों की शुरुआत की गई थी। इन विशेष ट्रेनों का संचालन दक्षिण मध्य रेलवे द्वारा लगातार किया जा रहा है और अभी तक 443 फेरों के माध्यम से दूध के 2502 टैंकरों की आपूर्ति की गई है। रेणिगुंटा से नई दिल्ली के लिए रेल के द्वारा दूध की आपूर्ति काफी महत्वपूर्ण है। ये महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि किसानों को उनके दूध की कीमत सही मिल सके, इसके लिए कोशिश की गई है। कोविड 19 बीमारी के फैलने से पहले नई दिल्ली और आसपास के क्षेत्रों के लोगों को दूध की जरूरतों को पूरा करने के लिए साप्ताहिक सुपरफास्ट ट्रेनों से दूध के टैंकर जोड़े जा रहे थे। जब देश भर में लॉकडाउन लागू कर दिया गया था तो उस उद्देश्य से दक्षिण मध्य रेलवे ने विशेष रूप से दूध के टैंकरों के लिए दूध दुरंतो विशेष ट्रेनों के संचालन की अनूठी पहल की थी। रेणिगुंटा से हजरत निजामुद्दीन स्टेशन की 2300 किलोमीटर की दूरी महज 30 घंटों के समय में तय करते हुए मेल एक्सप्रेस ट्रेनों के लिहाज से इन ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है। दूध दुरंतो विशेष ट्रेनें आमतौर पर दूध के छह टैंकर लेकर चलती हैं। हर एक टैंकर की क्षमता चालीस हजार लीटर होती है और इस प्रकार एक ट्रेन की कुल क्षमता तकरीबन दो लाख चालीस हजार लाख लीटर होती है। अभी तक इन विशेष ट्रेनों ने 443 फेरों में दूध के 2502 टैंकरों से 10 करोड़ लीटर से ज्यादा की दूध की आपूर्ति राष्ट्रीय राजधानी को की है। गुंटकल डिवीजन माल भेजने वाले ग्राहकों के साथ सीधे-सीधे संपर्क में आती है, जो दूध के लदान की पेशकश कर रहे होते हैं। उनकी जरूरतों को समझते हुए इन ट्रेनों के परिचालन में कोई बाधा न आए, इसका पूरा ख्याल रखा जाता है। इस अनूठी पहल की शुरुआत के बाद से कोविड के सबसे खराब दौर में भी इन ट्रेनों का संचालन लगातार जारी है। आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति श्रृंखला को संतुलित रखने के लिए इसे आगे भी जारी रखा जाएगा। यहाँ पर हम आपको बता दें, इस पहल की वजह से, यानी रेलवे की इस पहल की वजह से आंध्र प्रदेश के एक बड़े इलाके के किसानों को फायदा हो रहा है, क्योंकि वहां पर जो दूध का उत्पादन होता है उसको सही मार्केट मिले, एकदम आ, हम कह सकते हैं दिल्ली जैसी मार्केट मिल रही है, वहां से दूध की अच्छी कीमत उनको मिल रही है और ये सीधा सीधा राजधानी में दूध पहुंच रहा है।